नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं मनीषा स्वागत करती हूँ आपका Manisha quick recipe and blogs के चैनल में। आज के इस वीडियो में नारियल के लड्डू का मैं ऐसा धमाकेदार वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि इसे बनाने के बाद आप लगभग मार्केट से लेके आना इसे भूल ही जाएँगे, क्योंकि ये काफ़ी आसान है बनाने में और काफ़ी ईजी भी है। तो बिना किसी देरी से शुरू करते हैं आज का video and please like and share ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले रखा है नारियल। तो एकदम फ्रेश नारियल है ये, गिल्ला नारियल है, ठीक है। इसके बाद में सबसे पहले आपको नारियल को ले लेना है। तो मैंने साफ़ करके अच्छे से इसके ऊपर का जो छिलका होता है उसको भी मैंने निकाल लिया। इसके बाद में अब मैं यहाँ पे इसे मिक्सी में डाल रही हूँ और मिक्सी में डाल के इसे मैं अच्छे से फ़ाइन एकदम इसको पीस लूँगी कुछ इस तरीके से। तो अब मैंने यहाँ पे, अब मैं यहाँ पे मिक्सी में से लगाऊँगी। इसके बाद में मिक्सी में लगाने के बाद में मैंने गैस पे यहाँ पे पैन रख दिया है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ। इसके बाद में पैन में मैंने यहाँ पे तीन टीस्पून देसी घी डाल दिया है। देसी देसी घी अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, इसमें मैं यहाँ पे नारियल को डाल दूँगी। डालने के बाद में अच्छे से आपको इसे मिक्स करते रहना है। इसमें से ना एक हल्का सा फ्रेगरेंस आएगा जो कि बहुत अच्छा है। तो इसे अच्छे से आपको मिक्स करते रहना है, इसका कलर भी चेंज होते जाएगा। इसके बाद में इसके अंदर मैं एक कटोरी दूध डाल रही हूँ। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने क्वांटिटी में बना रहे हैं। मैं यहाँ पे पाँच लोगों के लिए ही बना रही हूँ तो मैं थोड़ा सा ही यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। इसके बाद में मैंने यहाँ पे डाल दिया है एक कटोरी, उसी एक कटोरी से मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर भी डाल दिया है। तो एक कटोरी, कोई भी एक कटोरी लेना है और उसके अकॉर्डिंग मेजरमेंट करना है तो सारे मेजरमेंट्स आपके बिल्कुल सही और एग्जैक्ट जाते हैं, इसलिए मैं हमेशा यही फॉलो करती हूँ। इसके बाद में इन्हें अच्छे से मिक्स करने के बाद में मैं इसके अंदर इलायची का पाउडर डाल दूँगी। आप चाहे तो इसके अंदर इलायची को कूट कर भी डाल सकते हैं। इसके बाद में अब मैं यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करके ले लिया है। अब यहाँ पे मैं इसके अंदर उसी एक कटोरी से वापस से चीनी डाल दूँगी। चीनी डाल के इसे अच्छे से मैंने मिक्स करके ले लिया है। कम से कम आपको इसे 10 से 15 मिनट ऐसे ही पकाते रहना है, पकाते रहना है। आप देख सकते हैं अब भी कैसे एकदम लिक्विड फॉर्म में आ चुका है। थोड़ी देर आप इसे और पकाते जाएंगे और पकाते जाएंगे और पकाते तो ये गाढ़ा होते जाएगा, गाढ़ा होते जाएगा, गाढ़ा होते जाएगा। अभी मैं आपको इसका एक इंस्टेंट रिजल्ट दिखाती हूँ, वो है कि ये देखिए एकदम से कैसे गाढ़ा हो गया। इसमें थोड़ा सा जो पानीपन है ना, थोड़ा सा वो निकल गया है। ऐसे ही इसको थोड़ी देर और मिक्स करते रहना है। इसका साइज़ भी रिड्यूस हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा ये अगर आप इसे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे तो। इसके बाद अब हम यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से ये रेडी हो चुका है। ये देखिए नीचे भी कहीं चिपका नहीं है, काफ़ी अच्छे से रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी कि गैस को गैस को बंद कर देंगे और इसे हम लोग ढक के रख देंगे। आप चाहे तो इसे खुला भी रख सकते हैं, लेकिन इसे हम लोग ठंडा करके ले लेंगे। ठंडा करने के बाद में तो यहाँ पे अच्छे से मैंने इसे ठंडा कर लिया है। अब हम अच्छे से इसमें हाथ लगा सकते हैं। अब मैं यहाँ पे इसके लड्डू बना करके ले लूँगी। तो लड्डू बनाने के लिए मैं अपने नॉर्मल हाथों का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मैं लड्डू बना रही हूँ। और साइड में मैंने ना एक कटोरी में सूखा नारियल का बुरादा भी लिया है। उसको मैं यहाँ पे इसके अंदर इस तरीके से डिप कर लूँगी, कोट कर लूँगी इससे अच्छे। तो एकदम ये मार्केट स्टाइल वाले आपके लड्डू लगेंगे। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है ना, इजी है ना, कोई भी बच्चा भी बना लेगा। कितना आसान रेसिपी है ये। और मार्केट में बाहर ख़रीदने जाओ तो बहुत महँगा होता है ये। तो हाँ, इसे घर में ज़रूर एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और मुझे कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। चलिए अब बना करके इसे सर्व कर लेते हैं। एंड फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए हमारे टेस्टी नारियल के लड्डू बन करके रेडी हो चुके हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। देन प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। न्यू वीडियो के साथ में कल शाम सुबह छः बजे वापस मिलते हैं। तब तक के लिए फ्रेंड्स खाते रहे एंड मस्त रहे। Thanks for watching and bye.